तो गाई स्वागत आप सब का आज की इस वीडियो में और यहाँ पर यह आज की थोड़ी special वीडियो होने वाली है अलग वीडियो होने वाली क्योंकि यहाँ पर हम बात करने वाले what is heal यहाँ पर हील क्या होता है अब आज के टाइम में जो डबलोबी काफी टाइम से देख रहे हैं उनके लिए तो भाई एक कॉमन टॉपिक है कि भाई वो डबलोबी अगर देख रहा है तो उसको यह सारी बेसिक चीज़ें पता है लेकिन रीसेंटी अभी मेरे पास एक यूजर है वो भाई यहाँ पर यह पूछ रहा था भाई डबलोबी के अंदर हील क्या होता है हील किसे कहते हैं तो भाई मैंने जब यह कॉमेंट पड़ा तो मुझे लगा भाई अभी भी ऐसे कुछ लोग है जिनको यह बेसिक चीज़ें आप नहीं पता हैं हील क्या होता ह है जिन्होंने जश्ट अभी डबलोबी को देखना स्टार्ट किया है अभी जो ओडियन्स यहाँ पर कनेक्ट होरी है डबलोबी से उनको यहाँ पर यह बेसिक चीज़ों के वारे में पता नहीं है हाला कि हम तो काफी टाइम से देख रहे हैं बहुत सारे लोगे जो बहुत यहाँ पर यह चोटा सा टॉपिक है और रिसेंटी क्योंकि अभी ब्रॉक लेस्नर का हील टान हुआ तो उसी के बाद भाई यह टॉपिक यहाँ पर उठाएगे हील होता क्या है तो इस वीडियो के अंदर में आपको यही बताने वाला हो और यह काफी छोटा टॉपिक है त अगर आपको ऐसी को छोटी छोटी चीए नहीं पता तो उसकी भी यहाँ पर में वीडियो बना दूँगा तो आप इस वीडियो को लाइक जरू करते न तो आइस पर चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो हील के आपर हम बात करें तो डबल अबली के अंदर हील अगर मैं आ अच्छे होता उनको फेस सुपरस्टार बोला आता है तो अभी रीसेंट यहाँ पर हमने देखा कि ब्रॉक लेस्टनर का यहाँ पर हील डन हुआ जब उन्होंने कोडी रोड्स की उपर अटेक कर दिया तो उसी के बाद यहाँ पर यहाँ पर हील होता गया है तो हील यहाँ को मारना है तो वो मारेंगे उनको रियक्शन यहाँ पर चाहिए नहीं कुछ भी यहाँ पर करो तो एक टैक से जो विलन होते हैं डबलोबी के अंदर उनको यहाँ पर हील बोले आता है कोई यहाँ पर यह बड़ा टॉपिक नहीं है लेकिन जिन्होंने अभी डबलोबी को सकते हो उसके उपर मैं यहाँ पर वीडियो बना दुआ क्योंकि पहले हमारी एक सीरीज चलती सी बेसिक रैसलिंग नॉलेज करके जहां पर ऐसी छोटे-छोटे टॉपिस को कवर किया जाता था तो अगर आपके मांड में भी ऐसा कोई छोटा टॉपिक है जिसके बारे में आपको नहीं पता हूँ तो आप यहाँ पर पूछ सकते हो उसके उपर यहाँ पर वीडियो आ जागी बाकी यह वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक जरू करते हैं और तब तक के लिए ध्यान रखें अपने पर यहार के तब तक के लिए मैं कहता हूं गुडबाई